Hello friends, welcome to my channel lawbites 906। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ partnership का एक case law, COX vs HICKMAN। इस केस के फैक्ट पहले एक बार समझते हैं। इसमें एक कंपनी होती है जो कि आयरन का कुछ बिजनेस करती है, जिसका नाम होता है Smith and Sons. Smith and Sons के ऊपर बहुत सारा कर्ज होता है, कुछ क्रेडिटर्स ने उसको डेट, डेट दे रखा होता है। तो कंपनी कुछ फाइनेंशियल ट्रबल्स फेस करती है और डेप्ट को चुका नहीं पाती है, तो एक एग्रीमेंट कर लेती है, डीड ऑफ अरेंजमेंट साइन कर लेती है वो क्रेडिटर्स के साथ में। उस डीड ऑफ अरेंजमेंट में तीन लोग थे, तीन पार्टीज थी बेसिकली। एक तो स्मिथ एंड सन्स, दूसरा जो जनरल क्रेडिटर्स थे वो, और एक पांच क्रेडिटर्स अलग से थे वो। ये तीन पार्टी थी उस डीड ऑफ अरेंजमेंट की। उस डीड ऑफ अरेंजमेंट में क्या होता है, डीड ऑफ अरेंजमेंट में जो सारे के सारे क्रेडिटर्स हैं वो मिलकर के ये डिसाइड करते हैं कि कंपनी का जो मैनेजमेंट है, कंपनी को रन जो करना है वो हम अपने हाथ में ले लेते हैं और स्मिथ एंड सन्स को हटा देते हैं, हम खुद से उसको रन करेंगे और जो प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट को हम अपना जो इंटरेस्ट है और जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसको रखते रहेंगे जब तक कि डेट कंप्लीट नहीं हो जाता है। तो जो सारे के सारे क्रेडिटर्स थे, जनरल क्रेडिटर्स, उन्होंने इन पांच जो क्रेडिटर्स हैं इनको ट्रस्टी बना देते हैं कि आप लोग हमारे बिहाफ पे क्या करो, इस कंपनी को रन करो, और जो भी उसका एक्सपेंस है, मतलब जो बिजनेस रन करने के लिए एक्सपेंस चाहिए होती है मनी, उसको हटाने के बाद जो भी मनी बचती है, जो भी पैसा बचेगा कंपनी का, वो हमें चुकाते रहना स्मिथ एंड सन्स के बिहाफ पे। और पहले उस कंपनी का नाम स्मिथ एंड सन्स होता है, बाद में ये लोग चेंज कर लेते हैं इसका, द सेंटन आयरन कंपनी रख लेते हैं। अब इस बीच में क्या होता है, एक पर्सन होते हैं हिकमैन। हिकमैन कुछ गुड्स जो हैं वो सप्लाई करते हैं कंपनी को, और तीन जो बिल्स ऑफ एक्सचेंज हैं वो जनरेट करते हैं, मतलब तीन बेसिकली तीन बिल जनरेट करते हैं जो कंपनी एक्सेप्ट तो कर लेती है लेकिन उसके पैसे नहीं देती इनको, हिकमैन को। हिकमैन क्या करते हैं फिर, जो ये पांच क्रेडिटर्स थे इनमें से दो जो थे, एक कॉक्स था और एक वीट क्राफ्ट था, पांच क्रेडिटर्स में से हिकमैन उन दोनों के ऊपर, मतलब वो जो ट्रस्टी थे दोनों के ऊपर क्या कर देते हैं, केस फाइल कर देते हैं, सूट फाइल कर देते हैं रिकवरी करने के लिए इस पैसे की जो उन्होंने सामान सप्लाई किया था इस कंपनी को। आई होप यहाँ तक आपको फैक्ट एक बार समझ में आए होंगे। इनके बीच में डीड ऑफ एग्री अरेंजमेंट होता है, फिर इनको ट्रस्टी बना देते हैं फाइव क्रेडिटर्स को। उन पांच क्रेडिटर्स में से ही दो इंसान थे जिसका नाम था कोक्स एंड वीट क्राफ्ट। हिकमैन कुछ सामान सप्लाई करते हैं, उन बिल जनरेट करते हैं, लेकिन उनके पैसे मिलते नहीं हैं, तो वो कॉक्स और हिक जो वीट क्राफ्ट हैं उसके ऊपर सूट फाइल कर देते हैं।
पहले पेज पे मैंने यहाँ पे प्रेजेंटेशन बनाया है फैक्ट का, थोड़ा सा ईजी अंडरस्टैंडिंग के लिए और चीज़ों को फैक्ट्स को रिमेंबर रखने के लिए, और दूसरे पे यहाँ पे आप फॉर्मल लैंग्वेज में भी उस फैक्ट्स को पढ़ सकते हो। अब लीगल इशू क्या अराइज होता है, क्या जो वो डीड ऑफ अरेंजमेंट उनके बीच में साइन हुआ था क्रेडिटर्स के बीच में और स्मिथ एंड सन्स के बीच में, क्या वो क्रेडिटर्स को स्मिथ एंड सन्स का पार्टनर बना देती है, और क्या कोक्स और वीट क्राफ्ट को जो हिकमैन है वो सू कर सकते हैं कि नहीं, क्या हिक जो कोक्स एंड वीट क्राफ्ट है वो लाइबल हैं ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी। अब कोर्ट की ऑब्जर्वेशन क्या रहती है इस केस में, कोर्ट ये ऑब्जर्व करता है कि देखो कोई भी partnership होने के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं, जैसे कि दो से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा पर्सनस होने चाहिए, वो कोई एक बिजनेस कर रहे हों, और तीसरा उनके बीच में प्रॉफिट का शेयर हो रहा हो, और चौथा म्यूचुअल एजेंसी, मतलब या तो अकेला वो पर्सन जो है सबके बिहाफ पे उस बिजनेस को रन कर रहा है, या फिर वो सारे के सारे मिल कर के उस बिजनेस को क्या कर रहे हैं, रन कर रहे हैं, तब भी क्या होगा, उनके बीच में एक म्यूचुअल एजेंसी का कंसेप्ट डेवलप होता है। मतलब वो एक दूसरे के लिए एजेंट की तरह काम करेंगे, कोई भी प्रिंसिपल नहीं है, दोनों के दोनों क्या है, एक दूसरे के एजेंट भी हैं और दोनों के दोनों एक दूसरे के प्रिंसिपल भी हैं। तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स बेसिकली ये एक इंग्लिश केस लॉ है। तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो है वो ये कहते हैं कि माना कि ये टेस्ट बहुत, मतलब ये चीज़ एक बहुत इसेंशियल चीज़ है कि उनके बीच में प्रॉफिट का शेयर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यही नहीं देखेंगे कि उनके बीच में प्रॉफिट का शेयरिंग हो रही है, और भी बहुत सारी सर्कमस्टांसेस होती हैं और भी बहुत सारे सर्कमस्टांशियल फैक्ट होते हैं जो भी जो ध्यान में रखने होते हैं कि partnership एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है उनके बीच में। So to determine someone status as a partner, a key test is their entitlement to share in the profit of a trade. This entitlement serves as strong evidence that the trade was conducted at least in part or in their behalf. मतलब ये जो चीज़ है ना कि उनके बीच में शेयरिंग हो रही है प्रॉफिट की, ये, ये दिखाता है कि वो इस बिजनेस का पार्ट है। However, the basis of liability lies in the fact that the trade was carried out on their behalf. लेकिन जो बेसिक चीज़ है कि वो partnership है कि नहीं है, वो इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है कि क्या बिजनेस उनके बिहाफ पे हो रहा है। क्योंकि कई बिजनेस इसमें आप प्रोविजंस जब पढ़ोगे partnership act के, किसी पर्सन को एंटाइटल हम कर सकते हैं उसके प्रॉफिट के लिए, लेकिन फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एज ए पार्टनर नहीं बनती है। सपोज करो कि एक partnership फर्म है और उसमें किसी एक एम्प्लॉय की during the course of his duty death हो जाती है और आप ये डिसाइड करते हो कि उसकी जो विडो और उसके जो बच्चे हैं उनको जो शेयर है उसमें से कुछ बेनिफिट मिलना चाहिए, तो यहाँ पे उनके बीच में प्रॉफिट शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट तो हो रही है, लेकिन क्या वो बच्चा और वो जो विडो है पार्टनर बन गए हैं उसके? नहीं, वो पार्टनर नहीं बने हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक प्रोविज़न बनाया गया है कि प्रॉफिट का शेयर होगा उनके बीच में, लेकिन सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट शेयरिंग हो जाने मात्र से वो उसके पार्टनर्स नहीं बनते हैं। इस केस में भी ये हेल्ड किया गया था कि जो क्रेडिटर्स हैं, क्योंकि उन्होंने डेट दे रखा था कंपनी को और डेट को रिकवर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ वो प्रॉफिट को शेयर कर रहे थे, प्रॉफिट को शेयरिंग से अपने डेट को डेट को रिकवर कर रहे थे, इसीलिए वहाँ पे वो एक एजेंट की तरह काम नहीं कर रहे थे, वो उनके बीच में आपस में म्यूचुअल एजेंसी का कोई भी कंसेप्ट डेवलप नहीं होता है। So the House of Lords established that receiving a share of a business net profit is initially considered as evidence of a partnership. However, this evidence is not definitive and additional circumstance must be taken into account to determine the actual existence of partnership. Only individuals on whose behalf the business has been conducted can be deemed as partner. सिर्फ और सिर्फ वो पर्सन जिनके बिहाफ पे पर वो बिजनेस किया जा रहा है, और किसके बिहाफ पे यहाँ पे बिजनेस कर रहा था, भले ही वो जो ट्रस्टीज हैं वो बिजनेस कर रहे थे, लेकिन किसके बिहाफ पे कर रहे थे, स्मिथ एंड सन्स के बिहाफ पे वो बिजनेस को रन कर रहे थे, ठीक है। तो एक्चुअल में लाइबिलिटी किसकी बनेगी, स्मिथ एंड सन्स की बनेगी, ना कि कॉक्स और व्हीटक्रॉफ्ट की। और एक फैक्ट और ये है कि जो कॉक्स है वो कभी भी मतलब उन्होंने एज ए ट्रस्टी उन्होंने ज्वाइन ही नहीं किया, हालांकि उनको नॉमिनेट किया गया था कि ट्रस्टी के लिए, लेकिन उन्होंने कभी भी एज ए ट्रस्टी ज्वाइन ही नहीं किया। और जो व्हीटक्रॉफ्ट है उन्होंने विद इन सिक्स वीक अपना रेजिग्नेशन दे दिया था। तो I hope आपको ये केस लॉ ज़रूर समझ में आया होगा, और इसकी पीडीएफ जो आप मेरे telegram channel से ले सकते हो, lawbites 906 public channel है, और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Thank you so much.